नमस्कार दोस्तों, Sonisvision Legal में आपका स्वागत है। आज मैं आपको क्लास 5 ट्रेडमार्क के बारे में बताऊंगा। देखो, हिंदुस्तान में ट्रेडमार्क कोई नई चीज नहीं है, 3000 साल पहले से ट्रेडमार्क का बिजनेस होता आ रहा है हिंदुस्तान में। वो कैसे? लोग है ना आज यूज नहीं कर रहे सिंबल्स को, लोग सिंबल्स को, मार्क्स को यूज कर रहे हैं पिछले चार पांच हजार तीन हजार सालों से हिंदुस्तान के अंदर, एशिया के अंदर। तो इतना पुराना ट्रेडमार्क का काम है। अब जो क्लास 5 है ना, उसके आज मैं आपसे डिटेल में बात क्यों कर रहा हूँ, ड्रग की क्लास है, सुप्रीम कोर्ट की भी काफ़ी सारी रूलिंग्स है, बॉम्बे हाई कोर्ट की भी रूलिंग्स है, और काफ़ी लोगों को इस क्लास में दिक्कत आती है। देखो, क्लास 5 है ड्रग्स, आयुष, मेडिसिन की क्लास। काफ़ी सारे लोग क्लास 3, क्लास 5 में भी कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार हमारा गुड्स क्लास 3 में जाएगा, क्लास 5 में जाएगा। अब जैसे मैं आपको एग्जाम्पल देके प्रैक्टिकली समझाऊंगा। भैया है ना, अ, मैं एक लिपस्टिक बना रहा हूँ, अब लिपस्टिक से खाली कलर आएगा लिप्स के ऊपर, तो वो क्लास 3 में जाएगा। बट किसी का होठ फट गया है, खून निकल रहा है, उस लिपस्टिक से वो होठ सही हो जाएगा, खून निकलना बंद हो जाएगा, तो वो क्लास 5 में जाएगा। आप समझे डिफरेंस? मेडिकल यूज क्या है वो आपको दिखाना पड़ेगा क्लास 5 के लिए। अब जैसे एक बात सोप है, डव का आता है, डव से नहा लिए तो वो क्लास 3 में चला गया, बट स्किन पे एलर्जी है, है ना, रैशियस है, वो ठीक होता है सोप से जो आपने बनाया है, तो वो क्लास 5 में जाएगा। मेडिकल यूज आपको दिखाना पड़ेगा, वो नहीं दिखाओगे तो क्लास 3 में चले जाएंगे आपके, वो दिखाओगे तो क्लास 5 में आ जाओगे। और भी बहुत तरह के क्लासेस होती है जहाँ पे कंफ्यूजन होता है, उनको भी स्टेप बाय स्टेप एक्सप्लेन करूंगा। जैसे क्लास 1, अब एक आदमी आया मेरे पास, वो कहता है कि सर मैंने विटामिन के ना वो इंग्रेडिएंट्स भेजता हूँ, मतलब जिन सामान से, रॉ मटेरियल से विटामिन तैयार होते हैं क्लास 5 के लिए, दवाइयाँ बनती है, उसको भी वो क्लास 5 में फाइल करा था, वो गलत है, वो जाएगा क्लास 1 के अंदर। इस चीज़ का ध्यान रखना। मतलब आपको ऐसा रॉ मटेरियल तैयार करो जिससे आगे जाके मेडिसिन बनेगी, बट आपका रॉ मटेरियल फाइनल मेडिसिन नहीं है, तो आपको क्लास 1 में जाके अपने रॉ मटेरियल की फाइलिंग करनी है। अब एक पर्सन को दिक्कत आ गई कि भैया हुआ ना मील जो रिप्लेसमेंट होते हैं ना, मतलब ये जो प्रोटीन के आते हैं, ये सारी चीज़ें आती हैं, तो वो क्लास 29, 30, 31 में जाए या 5 में जाए, तो वहाँ उसको बहुत कंफ्यूजन था। आपको यहाँ भी मैं एक्सप्लेन करता हूँ। आप अगर supplements बना रहे हो तो वो क्लास 29, 30 की तरफ जाएगा, क्लास 5 में नहीं आएगा। supplements मतलब एडिशनल आप एक डाइट क्रिएट कर रहे हो, जैसे मीट के सप्लीमेंट हो गए, गोली हो गई, वो सब 29, 30 की तरफ जाती है। क्लास 5 में अगर उसका कोई मेडिकल यूज है, कोई उससे बीमारी ठीक हो रही है, तो वो क्लास 5 की तरफ आएगी। समझ गए वापस बात को? भाई आपने गोली बना दी, एक मील का रिप्लेसमेंट दे दिया, मीट का रिप्लेसमेंट दे दिया, फिश ऑयल बना दिया, वो उस साइड की क्लास में जाएगा, 29 हो गया, 30 हो गया। बट आपने मेडिसिन बना दी उसकी, उससे कोई बीमारी ठीक हो रही है, तो वो क्लास 5 में आएगी। फिर एक क्लास और में लोग कंफ्यूजन होता है क्लास 10 में। अब एक बंदा था, उसने क्या बैंडेज थी, उसको लगा क्लास 5 में आएगा, नहीं, बैंडेज जो है ना, बैंडेज आपके क्लास 10 में जाएगी, बट उसके अंदर जो medicines आप यूज़ कर रहे हो रिपेयर करने के लिए, ठीक करने के लिए अगर यूज़ कर रहे हो, तो फिर वो क्लास 5 में चला जाएगा। तो दो क्लासेस में आपको फाइलिंग करनी है, क्लास 10 में भी और क्लास 5 में भी। और देखो सुप्रीम कोर्ट की बहुत सारी रूलिंग्स हैं जिसको रजिस्ट्री भी आजकल फॉलो कर रही है, बॉम्बे हाई कोर्ट की भी है। जो मेडिसिन का काम होता है वो बहुत ही ध्यान से करने वाला काम होता है, क्योंकि क्या होता है, किसी ने ट्रेडमार्क कॉपी करा किसी बड़ी ब्रांड का, एक नकली मेडिसिन बना दी, डुप्लीकेट मेडिसिन बना दी, नॉर्मल कंज्यूमर उसको ले लेगा, हो सकता है उसकी हेल्थ पे इशू हुआ है, बीमार पड़ जाए, उसकी डेथ भी हो सकती है। क्योंकि देखो लिपस्टिक से डेथ नहीं होती है, आ, किसी के टॉय से कपड़े पहनने से कोई मरता नहीं है, बट मेडिसिन एक बहुत क्रिटिकल आइटम होता है। गलत मेडिसिन किसी ने खा ली तो उसको बीमारी हो सकती है, ज़्यादा प्रॉब्लम बड़ी हो सकती है, उसकी डेथ भी हो सकती है। तो लाइफ का सवाल है यहाँ पे। इसलिए सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्शंस क्लियर है रजिस्ट्रीज को कि जो क्लास 5 के ट्रेडमार्क होते हैं उनको बहुत ध्यान से देखना है as compare to other class. Plus जैसे ये मैटर कोर्ट्स में भी जाते हैं, हाई कोर्ट्स में जाते हैं, दिल्ली हाई कोर्ट, बॉम्बे हाई कोर्ट में, वहां पे तुरंत ब्रांड्स को स्टे मिल जाता है एक दो हियरिंग के ऊपर ही। क्यों? क्योंकि हाई कोर्ट भी देखता है कि ज़्यादा टाइम और अगर हम रॉन्ग मेडिसिन है, गलत मेडिसिन है, डिट्टो कॉपी किया गया है और फर्जी मेडिसिन बना के बेचा जा रहा है, तो उसको ज़्यादा टाइम तक सर्कुलेट होने नहीं दिया जा सकता है मार्केट के अंदर। इसीलिए हाई कोर्ट भी फास्ट एक्शन लेती है क्लास 5 के ट्रेडमार्क्स के ऊपर। तो कभी भी आप क्लास 5 में ट्रेडमार्क फाइलिंग करो, pharmaceutical का बिजनेस चालू कर रहे हो, तो अपनी ट्रेडमार्क सर्च रिपोर्ट को डेफिनेटली जनरेट करवा लेना। नहीं करवाओगे, फाइलिंग कर दी, गलती से एक्सेप्ट भी हो गया, तो बड़ी ब्रांड pharmaceutical वाली तुरंत आपको अपोज करेंगे, आपको लीगल नोटिस भेजेंगे और आप पे केस भी हो सकता है। तो बहुत अच्छे से ट्रेडमार्क की सर्च रिपोर्ट करवा के, उनके एल्गोरिथम सर्च भी होते हैं, मतलब ऐसा तो नहीं है कि आपके 10 अल्फाबेट्स का वो एक अक्षर बन रहा है, है ना, उस पर आपका बस एक वर्ड का अंतर था तो वो मिस हो गया ट्रेडमार्क सर्च के दौरान। तो एल्गोरिथम सर्च भी करवाना, बहुत अच्छे से डिफरेंट डिफरेंट पैटर्न्स को यूज करना, जिससे आपको मालूम पड़ जाए कि आप इस ट्रेडमार्क को लॉन्ग टर्म यूज कर सकते हो। नॉर्मल सर्च रिपोर्ट में मत जाना क्लास 5 ट्रेडमार्क के लिए, इस चीज का अच्छे से ध्यान रखना। फ्रेंड्स, अगर आपके फिर भी कोई डाउट है क्लास 5 को लेके, 3 को लेके, 10 को लेके, कमेंट सेक्शन आपके लिए ओपन है। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप मेरे से क्वेश्चन पूछ सकते हो। आपने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, हम लोगों को सपोर्ट दिया, उसके लिए धन्यवाद।